आज के इस नए सत्र में पुनः एक बार आपका स्वागत है। आज का अंश हमने लिया है यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ के वेबसाइट पर प्रकाशित एक समाचार है। यह समाचार है इंटरप्रिटेशन एंड translation. अंग्रेजी अंश में पहले पढ़ दूं, फिर उसके बाद हम इसके अनुवाद पर चर्चा करना शुरू करेंगे। देखिए, इसका आगे का अंश कहता है, delegate may speak in any official UN language. The speech is interpreted simultaneously into the other official languages of the UN. At times, a delegate may choose to make a statement using a non-official language. In such cases, the delegation must provide either an interpretation or a written text of the statement in one of the official languages. Most UN documents are issued in all six official languages requiring translation from the original document. आइए इसमें कुछ विशेष शब्दों पर बात कर लें। देखिए, यहाँ जो शब्द है इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन दरअसल इंटरप्रेटर कहते हैं दुभाषिया को, इंटरप्रिटेशन द्विभाषीकरण आप कह सकते हैं। लेकिन ऐसे वाक्यों में जहाँ आपको द्विभाषीकरण का संदर्भ न मिल रहा हो वहाँ अंतरण कर सकते हैं। एंड translation, translation का मतलब होता है अनुवाद, डेलीगेट का मतलब होता है प्रतिनिधि, स्पीक का मतलब है बोलना, ऑफिशियल यूएन लैंग्वेज, ऑफिशियल का मतलब होता है सरकारी या कार्यालयी, और यूएन का है यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ, लैंग्वेज का मतलब होता है भाषा। अब देखिए, हम लोग भारत में भी प्रयोग करते हैं official language of Indian Union, इसके लिए हम लोग राजभाषा का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ भी ये जो ऑफिशियल लैंग्वेज है इसके लिए आप राजभाषा का प्रयोग कर सकते हैं। स्पीच का मतलब यहाँ वक्तव्य लिख सकते हैं। इंटरप्रेटेड अंतरित किया जाना, सिमुल्टेनियसली का मतलब होता है साथ में ही। ऑफिशियल लैंग्वेज मैंने आपको बता दिया। डिलीगेट के बाद यहाँ स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट का मतलब वक्तव्य, विचार, इस तरह का शब्द रख सकते हैं। और नॉन ऑफिशियल लैंग्वेज का मतलब होता है गैर राजभाषा। उसके बाद बाकी चीज़ें यही आई हैं। मोस्ट यूएन डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स का कागजात होता है। अब आइए इसका अनुवाद देख लेते हैं।
देखिए, इंटरप्रिटेशन था तो द्विभाषीकरण या द्विभाषीकरण एवं अनुवाद, ये शीर्षक होगा। ध्यान दीजिएगा, जब आप अनुवाद करते हैं, विशेषकर PGDT के जो छात्र हैं वो जब अनुवाद करने लगते हैं तो उसका शीर्षक छोड़ देते हैं, ऐसी गलती ना करें। आगे बढ़ते हैं। अगला अंश कहता है प्रतिनिधि संयुक्त राष्ट्र की किसी भी आधिकारिक भाषा में या राजभाषा में, दोनों लिख सकते हैं, बात कर सकता है। स्पीच को हमने भाषण यहाँ लिखा, भाषण को तत्काल या फिर आप लिख सकते हैं साथ ही साथ संयुक्त राष्ट्र की अन्य आधिकारिक भाषाओं में अंतरित किया जाता है। कभी-कभी कोई प्रतिनिधि अपनी बात, कुछ लोग बयान भी लिखते हैं, लिख सकते हैं, गैर आधिकारिक भाषा में भी रख सकता है। ऐसे मामलों में प्रतिनिधि को या तो उसका अंतरण या फिर विवरण का लिखित संस्करण किसी भी आधिकारिक भाषा में देना होगा। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ की छह भाषाएं हैं, तो आप जब बोलना चाहते हैं तो अगर किसी और भाषा में करना चाहते हैं तो आपको इसमें लिख के देना होगा। संयुक्त राष्ट्र संघ के अधिकांश कागजात समस्त छह आधिकारिक, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, भाषाओं में जारी किए जाते हैं और इनका मूल कागजात में भी अनुवाद होता है। आज का अंश इतना ही, अगले अंश में फिर कुछ नई बात लेकर के मिलते हैं आपसे।